हेलो एवरीवन, इस वीडियो में IBPS RRB PO और क्लर्क के बारे में इन शॉर्ट बात करूंगा, ठीक है। सारी डिटेल्स इन शॉर्ट बात करूंगा। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है इसका 8 जून से ओपन है, ठीक है। 8 जून से लेकर के 28 मतलब कि 28 जून तक आप अप्लाई कर सकते हैं rrb PO और आरआरबी ऑफिस असिस्टेंट के लिए भी, मतलब क्लर्क के लिए, ठीक है। तो उसके बाद जो इसका प्रीलिम्स है वो अगस्त में होगा और जो मेंस है वो सितंबर या अक्टूबर में होगा, ठीक है। ये सारे डेट्स जो हैं वो टेंटेटिव हैं, ठीक है, मतलब कि फिक्स नहीं है। ये जो अप्लाई करने की भी जो डेट है लास्ट डेट 28 जून, जो कि टेंटेटिव है, मतलब कि फिक्स नहीं है, ये एक्सटेंड भी हो सकती है, ठीक है। उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन है, ठीक है। आप जब इसका पीडीएफ ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप रीड करोगे तो सबसे मतलब कि जहाँ पर आपका सारा क्वालिफिकेशन का लिखा हुआ है, ठीक है, कि बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए और प्रोफिशिएंसी इन लैंग्वेज में क्या है, ठीक है, उसके नीचे एक नोट लिखा हुआ है, तो उसमें ये है, और ये अपीयरिंग वालों के लिए है, ठीक है, कि अपीयरिंग में बहुत लोगों को कन्फ्यूज़न होता है। तो वहाँ पर यह है कि आपका रिजल्ट जो है वो डिक्लेयर होना चाहिए 28 जून 2021 तक या उसके पहले। आपके पास जो सर्टिफिकेट है या फिर जो मार्कशीट होंगे आपके पास, ठीक है, या जो भी डॉक्यूमेंट्स होगा आपके पास बैचलर्स डिग्री का, ग्रेजुएशन का, उसमें आपका रिजल्ट डिक्लेयर होना चाहिए 28 जून 2021 तक या उसके पहले का, ठीक है, तो ही आपका वैलिड होगा, ठीक है, इस IBPS RRB 2021 के लिए, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की। rrb PO और क्लर्क के लिए दोनों के लिए जो है सेम एप्लीकेशन फ़ी है। एससी, एसटी और पीडब्ल्यूबीडी के लिए एक सौ पचहत्तर रुपये है एप्लीकेशन फ़ी, 175, और ऑल अदर कैटेगरी, जितनी भी अदर कैटेगरी है उनको 850 रुपये है, मतलब 850 रुपये है एप्लीकेशन फ़ी, ठीक है। उसके बाद जो प्रीलि-, मतलब प्रीलिम्स एग्जाम जो होगा, ठीक है, जो कि आपका एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होता है, ठीक है, तो rrb PO और क्लर्क दोनों में जो है आपका रीजनिंग और मैथ्स सिर्फ होता है, मतलब क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, और 40-40 क्वेश्चन होते हैं, 40-40 मार्क्स के होते हैं, जिसके लिए 45 मिनट्स आपको मिलते हैं, ठीक है। उसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में जो एक और इंपॉर्टेंट बात है कि दोनों के लिए मिनिमम आपका 18 ईयर्स होना चाहिए, 18 साल, और मैक्सिमम 30 साल, ठीक है। तो वो जो एज होना चाहिए आपका वो एज ऑन एक छः दो हज़ार इक्कीस, मतलब 1 जून 2021 के अकॉर्डिंगली आपका मिनिमम 18 और मैक्सिमम 30 साल होना चाहिए। उसके साथ ही आपको बता दूं कि जो rrb PO है उसके लिए 3 स्टेज हैं, प्री, मेंस और इंटरव्यू। और ऑफिस असिस्टेंट जिसको कि क्लर्क कह सकते हो आप, उसके, उसके लिए सिर्फ 2 स्टेज हैं, प्री और मेंस, उसमें इंटरव्यू नहीं होगा। उसके बाद वैकेंसी की बात करें तो rrb PO में जो टोटल वैकेंसी है वो है 3879, तीन हज़ार आठ सौ उन्यासी, ठीक है। और जो ऑफिस असिस्टेंट है उसकी जो वैकेंसी है, मतलब क्लर्क की जो वैकेंसी है वो है 5108, 5108 वैकेंसी है टोटल, ठीक है। तो ये ऑफिस असिस्टेंट का मोर देन 5000 वैकेंसी है, और जो पीओ की जो वैकेंसी है वो मोर देन 3800, ठीक है। तो ये आपका टोटल डिटेल, मतलब कि सारा डिटेल है इन शॉर्ट। आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। जो ये डेट्स हैं वो टेंटेटिव हैं, ठीक है, मतलब कि फिक्स नहीं है, वो एक्सटेंड भी हो सकता है। तो अगर एक्सटेंड होता है तो मैं अपने चैनल पे अपडेट कर दूंगा, तो अपडेट रहने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।